नमस्कार, बहुत स्वागत आपका। आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। Madhya pradesh की बात आज होगी। क्या Madhya pradesh में चुनावी बिगुल बज चुका है? शंखनाद भाजपा की तरफ इशारा कर रहा है। आपको बता दें, Madhya pradesh में चुनाव काफी दिलचस्प होगा इस बार का विधानसभा चुनाव। यहाँ पर क्या चौथी बार के बाद एक बार फिर से यानी पांचवी बार Madhya pradesh के मुख्यमंत्री वापस से सत्ता का कमान संभालेंगे। आपको बता दें कि Madhya pradesh में BJP की शानदार तैयारियों के बीच जन आशीर्वाद यात्रा की सैलाब में कांग्रेस का बहना तय है और ये कांग्रेस का जो लगातार रिपोर्ट कार्ड देने की बातचीत की जा रही है, अब जमीनी स्तर पर BJP के काम के आंकड़े ये बता रहे हैं कि एक बार फिर से BJP सत्ता में आने की कवायद तेज कर रही है और वहां पर चुनावी माहौल भी BJP के रंग में रंगा दिखाई दे रहा है। दर्शकों, बहुत बड़ी खबर इस वक्त की, जन आशीर्वाद यात्रा जिसकी शुरुआत जेपी नड्डा ने चित्रकूट से की थी 3 सितंबर को, अब उस पर लगातार दमखम भर रहे भारतीय जनता पार्टी के नेता। Madhya pradesh में जन आशीर्वाद यात्रा इतनी खास होने वाली है कि आपको जानकर हैरानी होगी इसमें प्रधानमंत्री खुद 25 सितंबर को आएंगे, इसका समागम करेंगे, जिसमें 10 लाख कार्यकर्ता सम्मिलित होने की संभावना इसमें तेज है। यानी कि वहां पर देखिए ये चुनावी जन सैलाब कह लीजिए उमड़ेगा और यहां पर ये जन सैलाब के आगे कांग्रेस पार्टी को ये सैलाब देखकर थोड़ी दिक्कत नहीं, अत्यधिक दिक्कत होगी। इसके साथ मैं आपको बता दूं 10 लाख कार्यकर्ता शामिल होंगे। प्रधानमंत्री Narendra Modi खुद इसका समागम करेंगे, जिसमें कहा जा रहा है कि इसका समागम, ये 5 यात्राओं का जो समागम है वो महाकुंभ के नाम से भोपाल में होने वाला है, जहां पर यात्राओं का समागम भोपाल में होने वाले कार्यकर्ता महाकुंभ में होगा। तो कार्यकर्ता महाकुंभ के लिए खुद प्रधानमंत्री Narendra Modi इसको संबोधित करते नजर आएंगे, जिसमें 10 लाख कार्यकर्ता इसमें सम्मिलित होंगे। यानी कि आप समझ लीजिए, अगर किसी प्रदेश में 10 लाख जन सैलाब आती है, सम्मिलित होते हैं कार्यकर्ता, तो इससे कहीं ना कहीं जनता को एक अच्छा संदेश मिलेगा कि कुछ BJP की कैडर इसमें मजबूत होगी और BJP के द्वारा जो योजनाओं का शिलान्यास किया जा रहा है, जिस योजना को बताया जा रहा है, इसमें Shivraj Singh Chouhan को अत्यधिक फायदा होने वाला है। तो देखिए 3 सितंबर से ये जन आशीर्वाद निकाली गई, प्रधानमंत्री Narendra Modi खुद इसका समागम करेंगे, Amit Shah नजर आए, जेपी नड्डा नजर आए, राजनाथ सिंह ने कहा कि ये चुनाव के फिनिशर हैं। Shivraj Singh Chouhan की अत्यधिक तारीफ की जा रही है, जिस तरीके से उन्होंने सरकार को रिपीट करने में एक बड़ा योगदान दिया है। कहा जा रहा है वो यहाँ चुनाव के फिनिशर हैं, जैसे धोनी, धोनी जैसे क्रिकेट में एक अच्छी फिनिशिंग के लिए जाने जाते हैं, वैसे Shivraj Singh Chouhan है जो चुनाव को हमेशा अंतिम रूप देने में सक्षम है और वो काबिले तारीफ है।
यदि मैं यह कहूं कि आपके मामा Shivraj Singh Chouhan या राजनीति के धोनी हैं तो यह कहना अतिशयोक्तिपूर्ण नहीं होगा।
मैं राजनीति का धोनी, राजनीति का धोनी इसलिए कह रहा हूं, मैं इन्हें लगभग 30 वर्षों से मैं जानता हूं। शुरुआत चाहे जैसी भी हो, लेकिन अच्छी फिनिश देकर वह क्रिकेट का मैदान जीतना जानते हैं। यह Shivraj सिंह जी चौहान की एक अद्भुत कला है।
तो देखिए 10 लाख कार्यकर्ता को प्रधानमंत्री सम्मिलित करने वाले हैं, संबोधित करने वाले हैं। तो कार्यकर्ता महाकुंभ भोपाल में होने वाला है और भोपाल में यहाँ खुद 25 सितंबर को प्रधानमंत्री नजर आने वाले हैं। तो ये देखिए जन आशीर्वाद यात्राओं की कुछ विशेष बातें थी जो मैंने आपको बता दी। तो ये चुनाव के मद्देनजर Madhya pradesh में चुनावी हुंकार शंखनाद BJP ने बजवा दिया है और यहाँ पर BJP का यहाँ योजना जो होने वाला है, जितनी योजनाएं BJP बताने वाली है उसको लेकर जनता तक पहुंचने का काम BJP के कार्यकर्ता नजर आएंगे। तो भगवा मई यहां पर Madhya pradesh का चुनावी माहौल होने वाला है, यही अंदेशा लगाया जा रहा है। और एक और खास इससे जुड़ी ये सामने आ रही है, ये जो जन आशीर्वाद यात्रा BJP ने निकाली है, बड़े-बड़े राजनेता इसमें नजर आए। आपको बता दें दर्शकों, ये कुल दस हजार छह सौ तिरासी किलोमीटर की पूरी यात्रा होने वाली है। इसका समागम Narendra Modi करते नजर आएंगे, जहां इस यात्रा को लेकर नौ सौ अंठानवे स्थान पर BJP का भव्य स्वागत किया जाएगा, इस यात्रा का स्वागत किया जाएगा, यानी करीब हजार स्थानों पर इसका स्वागत किया जाएगा। आगे मैं आपको बता दूं, इस पर अगर बात की जाए तो छह सौ उनासी इसमें रथ सभाएं भी होने वाली है, जिसका BJP हुंकार भर रही है। इसी वजह से कह रही है दस लाख कार्यकर्ता आने वाले हैं। ये सब सभाओं की वजह से, जहां पर दो सौ ग्यारह बड़ी सभा राज्य के अंदर होने वाली है। तो दस लाख कार्यकर्ताओं को प्रधानमंत्री Narendra Modi संबोधित करते नजर आने वाले हैं।
और मैं आज दावे से कहने आया हूं, बंटाधार जी, दिग्विजय सिंह जी, आप और कमलनाथ, आप और करप्शन नाथ, दोनों सुन लो, जब 25 सितंबर को ये हमारी जन आशीर्वाद यात्रा समाप्त होगी, उसी दिन तय हो जाएगा कि Madhya pradesh में अगली बार 150 सीटों के साथ फिर से एक बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बननी।
केंद्र सरकार में गृह मंत्री Amit Shah भी यहां आ चुके हैं और उन्होंने कमलनाथ को करप्शन नाथ बता दिया, भ्रष्ट नाथ तक करार दिया। और आपको बता दें कि Shivraj Singh Chouhan के बेमिसाल कामों को गिनाया है, जिस तरीके से 20 साल से शानदार Madhya pradesh में काम हो रहा है। और आपको बता दें, करप्शन नाथ के साथ साथ दिग्विजय सिंह को MP में Amit Shah ने यह कहा है, Madhya pradesh में मिस्टर बंटाधार। BJP इसी बात को लेकर आगे बढ़ रही है, आंकड़े दिखा रही है आखिर कितने काम BJP ने किए और 50 साल के कार्यकाल के दौरान कांग्रेस ने वहां क्या चक्रव्यूह रचा और कांग्रेस ने किस तरीके से सत्ता का लालच कहीं ना कहीं अपने पास रखकर, सत्ता अपने पास रखकर लोगों को खूब लूटा, उतना तो गैर भी नहीं लूटते जितना कांग्रेस पार्टी ने तिरपन सालों में Madhya pradesh को लूटा। BJP की जन आशीर्वाद यात्रा का जो समापन है, दर्शकों आपको बता दें कि वो 25 सितंबर को होगा और खुद इसका समापन करने के लिए देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi नजर आने वाले हैं। जेपी नड्डा, राजनाथ सिंह, Amit Shah और अब 25 सितंबर को इसका समापन यहाँ पर देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi करते दिखाई देंगे। तो देखिए, जन आशीर्वाद यात्रा जो देखा जा रहा है, इससे एक बहुत पॉजिटिव माहौल BJP के लिए बनता दिखाई दे रहा है। Madhya pradesh में भी Shivraj Singh Chouhan का जो बुलडोजर चल रहा है, जो वहां पर गलत काम हो रहे हैं, उसके खिलाफ जो बुलडोजर चलाए जा रहे हैं, ठीक यूपी की तर्ज पर तो कहा जा रहा है कि अभी इस बार Shivraj Singh Chouhan को सत्ता में आने से कोई रोक नहीं सकता। Shivraj Singh Chouhan एक मेहनती मुख्यमंत्री हैं, ये कई बार Amit Shah कह चुके हैं। और देखिए, यही बात है कि चार बार उन्हें प्रदेश की कमान मिल चुकी है। एक बहुत बड़ी बात होती है कि आपको लगातार मुख्यमंत्री घोषित किया जा रहा है, यानी कि Madhya pradesh की जनता के नब्ज को टटोलकर समझ चुके हैं Shivraj Singh Chouhan, मामा जिन्हें कहते हैं। अब देखिए, यहाँ पर Shivraj Singh Chouhan को मामा भी कहा जाता है, उसी तर्ज पर वो काम करते दिखाई भी देते हैं। और देखिए, यहाँ पर आपको बता दें, कांग्रेस पार्टी को कई बार रिपोर्ट देने की बात BJP कर चुकी है, लेकिन कांग्रेस पार्टी रिपोर्ट नहीं सौंप पा रही है। क्या यही बात है कि साहस का काम BJP ने किया और जेपी नड्डा ने अपने कार्यकाल यानी BJP के कार्यकाल का रिपोर्ट लेकर वो जनता तक पहुंचे? आपको बता दें, यहां कहा जा रहा है कि BJP में साहस है कि वो अपने काम का रिपोर्ट जनता तक लेकर जाती है। अब 25 सितंबर को पीएम आएंगे तो वहां एक भव्य समारोह दिखाई देगा, एक जन सैलाब दिखाई देगा और इसी बात से तय होगा कि इस बार Madhya pradesh में किसकी सरकार। अब मैं आपको बता दूं, ब-, कांग्रेस के कौन-कौन से वो कारनामे हैं, कौन-कौन से वो काम हैं जिस पर BJP ये दमखम भर रही है कि इस बार BJP चुनाव जीतेगी, दोबारा से Madhya pradesh में BJP की सरकार बनने जा रही है। अभी BJP की सरकार है, सरकार रिपीट होने जा रही है। देखिए, रुझान अभी जो जनता का मूड बताता है वो कहा जा रहा है कि वहां 50-50 चांसेस भी नहीं, वहां पर 60-40 चांसेस है, मतलब कांग्रेस के आने की संभावनाएं कम हैं और BJP के काम की वजह से BJP रिपीट करने जा रही है। अब मैं आपको बता दूं कि एससी एसटी जो बजट को रोककर कांग्रेस ने काम किया, उसका पूरा असर जनता पर पड़ा और जनता ने BJP को सत्ता में लेकर आई, जनता कांग्रेस को उखाड़ फेंकी जनता ने, और जनता इसी तर्ज पर वोट देगी कि आखिर उनके नफ्स को किसने समझा है। आपको बता दें, प्रधानमंत्री ने जो नारा दिया सबका साथ सबका विकास, और प्र-, मनमोहन सिंह ने जो बात कही थी कि इस देश की पैसों पर, इस देश पर पहला हक अल्पसंख्यक का है। अल्पसंख्यक के हक के वजह से यहाँ कांग्रेस की सरकार फंसी। और देखिए दर्शकों, 2004 से 2014 तक जितना बजट कांग्रेस पार्टी ने Madhya pradesh को नहीं दिया, उतना केवल 9 सालों में BJP ने Madhya pradesh को दे दिया है। आगे मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर मनमोहन सिंह की कथनी का जो उल्टा असर पड़ा अल्पसंख्यक पर ही छोड़िए दलितों पर, एसटी के बजट को जो कांग्रेस ने रोककर किया, उसका खामियाजा पूरे प्रदेश में नहीं पूरे भारत में भुगतना पड़ा और इसी वजह से दलित ज्यादा अब BJP के साथ जुड़ने की कवायद तेज कर रहे हैं। आपको बता दें कि रिपोर्ट दे कमलनाथ, कमलनाथ को और दिग्विजय सिंह पर जोरदार यहां पर तंज कसा Amit Shah ने और भ्रष्ट नाथ बताया, इसके साथ मिस्टर बंटाधार बताया, कहा
आप लोगों ने कमलनाथ की सरकार यहाँ देखी है। इक्यावन से ज्यादा गरीब कल्याण की योजनाओं को एक करप्शन नाथ ने बंद कर दिया था। सीएमओ मनी कलेक्शन का ऑफिस बन गया था। कांग्रेस की working committee corruption working committee बन गई थी और 800 से ज्यादा ट्रांसफर हो गए थे। इस्तीफे के 15 मिनट पहले तिरसठ हजार करोड़ का मोबाइल घोटाला, 350 करोड़ का मोजरबेर घोटाला, 2400 करोड़ का अगस्ता वेस्टलैंड घोटाला, 600 करोड़ का इफ्को घोटाला, 25,000 करोड़ कर्ज माफी का वादा न निभाना और 11,000 करोड़ का, 1178 करोड़ का किसानों का गेहूँ का बोनस खा जाना। मित्रों, एक कमलनाथ सरकार ने भ्रष्टाचार के सारे रिकॉर्ड तोड़े और Modi जी ने, Shivraj जी ने Madhya pradesh को विकसित राज्य बनाने का काम किया।
मिस्टर बंटाधार जी बताइए क्या काम किया आपने प्रदेश में, पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, क्या ही काम किया। कमलनाथ पर इशारा, दिग्विजय सिंह पर इशारा, कांग्रेस के दोनों दिग्गज नेता। और देखिए यहां पर कहा जा रहा है कि पांच लाख दस हजार सड़कें केवल BJP के शासनकाल में Madhya pradesh में बनी है। उसी तर्ज पर इस बार फिर से सरकार को वोट देती जनता दिखाई देगी। आगे मैं आपको बता दूँ, कांग्रेस के 50 साल का रिपोर्ट कार्ड अब तक जनता को नहीं मिला और यही वजह है कि कांग्रेस इस बार चुनाव में जो बोल रही है Madhya pradesh में हम आने वाले हैं, एक बार फिर से कांग्रेस आएगी, तो ये कथनी थोड़ी सी मुश्किल नजर आ रही है कि ये कथनी जो है वो नहीं जमीनी स्तर पर उतर पाएगी। आगे मैं आपको बता दूँ, यहाँ कहा जा रहा है कि कांग्रेस ने रिपोर्ट कार्ड तो नहीं दिया, BJP ने एक करोड़ पच्चीस लाख को यहाँ राशन मिल रहा है। एकलव्य स्कूल केवल तिरसठ बने हैं Madhya pradesh के अंदर, तिरसठ एकलव्य स्कूलों को बनाया जा रहा है। और अब Madhya pradesh में पर्यटकों की, की संख्या एक दो करोड़ नहीं दर्शकों, पूरे नौ करोड़ की हो गई है। पर्यटक की संख्या केवल Madhya pradesh में नौ करोड़ की हो गई। इसके साथ मैं आपको बता दूं, Amit Shah ने एक बहुत बड़ा तंज कसा, बीमारू राज्य बनाया कांग्रेस पार्टी ने Madhya pradesh को। कांग्रेस ने बंटाधार कर दिया और दिग्विजय सिंह कमलनाथ को इसलिए भ्रष्टनाथ और बंटाधार कहा जाता है BJP की तरफ से कि BJP जब से आई है तो राज्य के स्वास्थ्य में सुधार हुआ है, नहीं तो बीमारू राज्य बनाकर कांग्रेस पार्टी ने छोड़ा, बजट रोका। Shivraj Singh Chouhan ने साक्षरता अभियान चलाया, 20 साल बेमिसाल। देखिए Shivraj Singh Chouhan के कार्यकाल को बताया जाता है बेमिसाल 20 साल। और यहां पर दिग्विजय सिंह के कार्यकाल में गड्ढों से भरी सड़कें थीं, पानी बगैर खेत थे, बिजली के बिना घर था। ये दिग्विजय सिंह और कमलनाथ कांग्रेस के महान लीडर्स के वक्त के बात हो रही है कि कार्यकाल में इसी तरीके से खाली गड्ढे थे, गड्ढों को बनाया भी नहीं गया, इसके साथ न स्कूलों को बनाया गया, ना राज्य को सुधारा गया, स्वास्थ्य क्षेत्र में राज्य को सुधारा नहीं गया। और अब देखिए BJP ने यहाँ कहा जा रहा है दो साल में सारी घोषणाएं BJP ने पूरी की। आगे मैं आपको बता दूं, BJP ने वहां जल जंगल जमीन सुरक्षा समावेशी विकास को बल दिया है, ये कहा जा रहा है भारतीय जनता पार्टी का। तो देखिए ये जन आशीर्वाद यात्रा की एक सुलभता दिखाई दे रही है, जनता के बीच इसका मैसेज दिखाई दे रहा है और चुनावी हुंकार भरे BJP ये दमखम कर रही है। Madhya pradesh में जनता एक बार फिर BJP से जुड़ती दिखाई देगी। आगे मैं आपको बता दूं, यहां पर Amit Shah ने दमखम भर दिया, 150 सीटों के साथ एक बार फिर से हम आने वाले हैं। 150 सीट BJP जीतेगी और एक बार फिर से Madhya pradesh में भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाती जा रही है। और 18 दिन तक देखिए जन आशीर्वाद यात्रा चलेगा। 25 सितंबर को इसका समापन खुद प्रधानमंत्री Narendra Modi करते नजर आएंगे। कांग्रेस के रिपोर्ट कार्ड अभी नहीं मिले हैं। किसानों के हक को जो कांग्रेस ने मारा Madhya pradesh में, इसका बहुत बड़ा असर कांग्रेस को भुगतना पड़ा। और देखिए अब जो किसान निधि BJP लेकर आ रही है, अब इससे किसानों का झुकाव जो है वो BJP की तरफ से ऑटोमेटिक बढ़ता गया। और यही वजह है कि किसानों के कोर वोट को अगर BJP जीतने में हासिल हो जाती, कामयाब हो जाती है, तो इससे बेहतर BJP के लिए कोई विकल्प नहीं बचेगा। BJP को उतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी जितनी की कांग्रेस को अपनी खोई हुई जमीन खोजने के लिए करनी पड़ेगी मेहनत। तो ये तमाम आंकड़े देखिए बता रहे हैं, बीमारू राज्य से स्वास्थ्य वाले राज्य को बनाना, इसके साथ राज्यों के स्वास्थ्य सुविधाओं को सुधारना, तिरसठ एकलव्य स्कूल बनाना, एक लाख सड़कें बनाना, ये मामूली सा बैच, ये मामूली सा रिपोर्ट कार्ड नहीं है। और इसी रिपोर्ट के दमखम के बेसिस पर, इसी रिपोर्ट के तर्ज पर ये लगातार BJP कर रही है कि हमारे पास तो रिपोर्ट है, जेपी नड्डा ने रिपोर्ट सौंपा जनता को, आपके पास कांग्रेस के पास तिरपन साल में किए गए कितने रिपोर्ट है। इसके साथ मैं आपको बता दूं, अगर मैं बजट की बात करूं तो देखिए 2004 से 2014 तक कांग्रेस ने अंठानवे हजार करोड़ दिए हैं और अगर BJP की बात करें, Modi सरकार ने 9 साल में Madhya pradesh को आठ लाख उनतीस हजार करोड़ रुपए का बजट दिया है। तो देखिए बजट में भी दुगना नहीं, उससे कई गुना ज्यादा यहां बढ़त BJP की सरकार में दिखाई दी है। कांग्रेस ने केवल अट्ठानवे हजार करोड़ अगर कांग्रेस ने बजट दिया Madhya pradesh को, तो BJP ने केवल 9 सालों में आठ लाख उनतीस हजार करोड़ का बजट दिया। साक्षरता अभियान Shivraj Singh Chouhan चला रहे हैं और इसी तर्ज पर कहा जा रहा है कि मामा यानी Shivraj Singh Chouhan Madhya pradesh में एक बार फिर से सरकार बनाते दिखाई देंगे। देखिए चुनावी दिलचस्प घोषणाएं, वार पलटवार, प्रत्यारोप आरोप और इसी सबका दौर देखा जा रहा है। BJP वर्सेस कांग्रेस की लड़ाई वहां पर जबरदस्त तरीके से देखी जा रही है। अब आपको बता दें कि यहां पर कांग्रेस पार्टी ने कई बार ये कहा, कौन सी रिपोर्ट कार्ड की BJP बात कर रही है, एक भी भ्रष्टाचार के आरोप हमें नहीं लगे हैं। देखिए दर्शकों, अगर भ्रष्टाचार के आरोप नहीं होते या भ्रष्टाचार अपने राज्य की जनता के साथ नहीं किया होता तो जनता आपको सत्ता में लेकर आती। ये नहीं कि लगातार BJP की सत्ता वहां चल रही है और BJP को वोट देकर जिताती। तो ये चुनावी माहौल के बीच कांग्रेस पार्टी के चुनावी खोखले वादे अभी जमीनी स्तर पर खुलकर आ रहे हैं और BJP अपने रिपोर्ट कार्ड के बल पर वहां जनता के बीच जा रही है और जनता से ये मैसेज दे रही है, ये कह रही है कि इस बार हम सरकार बनाने में आपकी बहुत बड़ी भूमिका होगी, हमने काम किया है, विकास किया है। और इसी तर्ज पर भारतीय जनता पार्टी ने ऐलान किया है एक बार फिर से 150 सीटों पर हम सरकार बनाते दिखाई देंगे। देखिए इस तमाम आंकड़े थे, शंखनाद BJP की तरफ इशारा कर रही है, चुनावी बिगुल बज चुका है। इस बीच अगर Madhya pradesh की जनता मुझे देख रही है तो मैं चाहूंगी आप कमेंट करके बताइए कि आखिर वहां पर चुनावी माहौल क्या बयां कर रही है। बहुत शुक्रिया।